सुपरिश्टार अक्षे कुमार और टाइगर स्रोप के मोश्ट अवेटेड फिल्म बड़े मिया छोटे मिया फाइनली रिलीज हो चुकी है और रिलीज होते ही फिल्म ने पहले दिन बॉक्स ओफिस पर कर दिया है सबसे बड़ा धमाका हिंदुस्तान में तो फिल्म को जबर जस्तर रिस्पोंस मिला है साथी साथ फिल्म ने विदेसों में भी ताबर तोड़ कमई की सुरुआत कर दी है तो आज के इस विडियो में बात करेंगे बड़े मिया छोटे मिया फिल्म के फर्ष्ट डे वर्ल्ड वाइट कलेक्शन के बारे में और आपको बताएंगे फिल्म ने पहले दिन दुनिया भर से कितने करोड की कमई की तो चलिए सुरुआत करते हैं देखते रहिएगा पुरा विडियो साथ साथ कमेंड करके बताएगा कि बड़े मिया छोटे मिया फिल्म अगर आपने देखी तो ये फिल्म आपको कैसी लगी सुपर हिट या ब्लोक बश्टर दोस्तों बड़े मिया छोटे मिया जो की 2024 की सबसे बड़ी एक्सन फिल्म है जिसे डाइरेक्ट किया है अली अब्बास जफर ने जो इससे पहले टाइगर जिंदा है और सुल्तान जैसी दो मेगा ब्लोकबस्टर फिल्मे ओल्रेडी बोलियूट को दे चुके हैं बड़े मिया छोटे मिया फिल्म के लेडिंग इस्टार काश्ट में हमें देखने को मिल रहे हैं बोलियूट के रियल एक्सन इस्टार अक्षे कुमार और उनके साथ नजर आ रहे हैं टाइगर सुरो फिल्म के विलन के रोल में हमें नजर आ रहे हैं मलियालम एक्टर सबरी से इंतसार कर रही थी क्योंकि दोस्तों पहली बार पुरानी जनरेशन के एक्सन हीरो अक्षे कुमार और नई जनरेशन के एक्सन हीरो टाइगर सुरोप एक साथ आने वाले थे जिसके चलते ही फिल्म को लेकर ओडियंस के बीच की जो एकसाइटमेंट ही फिल्म के अप्रेल को लेकिन फाइनली इस फिल्म को एक दिन बाद यानि की 11 अप्रेल को सिनमा घरो में रिलीज कर दिया और दोस्तों फिल्म को रिलीज होते ही जो रिव्यूस मिले हैं वो पूरी तरह से पोजिटिव है और जो जो लोग इस फिल्म को देखकर आए सब का कहना है कि ये फिल्म बोल्यूट के इतिहास के अब तक के वन अब दा बेश्ट एक्सन फिल्म है जिस फिल्म में एक्सन सिक्वेंस तो ला जवाब है साथ इसाथ फिल्म में कोमेडी भी काफी भरपूर है तो यहाँ पर दोस्तों अक्षे कुमार और टाइगर सुरोप ने बॉक्स ओ यहाँ पर बात की जाए बड़े मिया चोटे मिया के बोक्स ओफिस कलेक्शन के बारे में दोस्तों उससे पहले जान लेते हैं आजे देउगन की फिल्म मेदान के भी फर्श्ट डे कलेक्शन तो दोस्तों आपको बता दें कि हम इस सर्माइकर डारेक्शन में बनी स्टार आजे देउगन के साथ हमें देखने को मिल रही है प्रिया मनी और गजराज राओ बताना चाहूंगो दोस्तों ये फिल्म लगभग 5 सालों से बार बार पोस्पोन होने के बाद फाइनली अब सिनमा घरों में रिलीज हो चुकी है और दोस्तों इस फिल्म को भी पब उसे मिला है उसे देखकर लग रहा है कि आजे देउगन की मेदान भी बॉक्स ओफिस पर एक बड़ी हिट होने वाली है हलाकि बात करें मेदान के बॉक्स ओफिस कलेक्शन के बारे में उससे पहले जान लेते हैं इस फिल्म का बजट और रिकावरी तो दोस्तों आपको बत पहले ही इस फिल्म के मेकर 100 करोड रुपे से जादा की रिकावरी तो ओल्रेडी कर चुके थे किस तरह मैं आपको डिटेल में बताता हूँ यहाँ पर दोस्तों मेदान फिल्म के जो डिजिटल राइट्स है यानि की OTT के राइट्स वो 65 करोड रुपे में बिक चुके हैं वही इस फिल्म के जो सेटलेट राइट्स है यानि के टीवी पे दिखाने के राइट्स वो भी के है 37 करोड में इसके लाओ दोस्तों फिल्म के म्यूसिक राइट्स भी 16 करोड में ओल्रेडी बिक चुके थे यानि के दोस्तों देड़ सो करोड के बजट में बनी मेदान फि में 11 अप्रेल से सही से रिलीज हुए लेकिन इस फिल्म के एक दिन पहले यानि कि 10 अप्रेल को 6 बजे के बाद पेट प्रिव्यू सो रखे गए थे जहां पर भी फिल्म को काफी बढ़िया रिस्पोंस मिला था और फिल्म ने पेट प्रिव्यू सो से ही लगभग 3.5 करोड र नेंगेंश में कर रही है पेट प्रिव्यू सोस मिला कर वहीं दोस्तों फिल्म का जो फ्रस्टे का इंडिया ग्रोस फिस collection है including paid preview source वो हो रहा है 18 करोड का जिया दोस्तो फिल्म के first day collection और paid preview source के collection मिला दिये जाए तो फिल्म का worldwide collection 18 करोड की range में हो रहा है जो की काफी अच्छी कमई है अब देखते हैं दोस्तो आने वाले दिनों में इस फिल्म के collection में और कितनी growth देखने को मिलती है वही दोस्तो अब अगर बात कर लिजाए फिल्म बड़े मिया छोटे मिया के बारे में तो दोस्तो आपको बता दे कि बड़े मिया छोटे मिया फिल्म के भी paid previews एक दिन पहले यानि कि 10 अपरेल को रखे जाने थे लेकिन फिल्म के makers ने इसके paid previews वो इसके इंसल कर दी और ये फिल्म अलावा तमिल तेलगु मलियालम कंड़ा यानि कि पेन इंडिया रिलीच किया गया है और ये फिल्म दुनिया भर में 4700 स्क्रीन पर रिलीच की गई है बात करें इस फिल्म के फर्ष्ट डे कलिक्सन के बारे में उससे पहले जान लेते हैं इस फिल्म का भी budget और recovery तो दोस्त आपको बता दे कि भले ही फिल्म 300 करोड के budget में बनके तयार हुई है लेकिन ये फिल्म सिनमा घरों में दस्तक देती उसके पहले ही इस फिल्म के makers भी 200 करोड रुपे से जादा की recovery already कर चुके थे वो किस तरह मैं आपको detail में बताता हूँ यहाँ पर दोस्तो बड़े मिया छोटे मिया फिल्म के जो digital rights है यानि कि OTT streaming के rights वो 5 भासाओ के 115 करोड रुपे में भी किये है वो ही दोस्तो इस फिल्म के जो satellite rights है यानि कि TV पर दिखाने के rights वो भी किये है 72 करोड में 5 भासाओ के इसके लाओ दोस्तों इस फिल्म के Music Rights Z Music ने 26 करोड में खरीदे थे यानि कि दोस्तों 300 करोड के बजट में बनी फिल्म बड़े मिया छोटे मिया के प्रोडियूसर इस फिल्म के Digital, Satellite और Music Rights से बेज कर 213 करोड की recovery ओल्रेडी कर चुके थे मतलब कि फिल्म सिनमा घरों में रिलिज होने के बात तो ताबर तोड कमाई कर रही है लेकिन फिल्म रिलिज होती उसके पहले ही 200 करोड रुपे से जादा तो इस फिल्म के makers ओल्रेडी अंदर कर चुके हैं जो की एक तरह से काफी सामदार है लेकिन दोस्तों अगर बात की जाए South languages की तो यहाँ पर South में फिल्म को बढ़िया response मिला है तमिल वर्जन में और थोड़ा बहुत अच्छा response मिला है तेलगू वर्जन में हलाकि फिल्म में मल्यालम, सुपरिश्टार, क्रतिरा, सुकुमारन है लेकिन इसके बावजूद भी फिल्म को मल्यालम वर्जन से उतना अच्छा response से देखने को नहीं मिला बड़ दोस्तो ओर आल देखे जाए तो यहाँ पर बड़े मिया छोटे मिया फिल्म, ओल और इंडिया में पहले दिन एक अच्छी खासी कमया कर रही है जिया दोस्तो अर्ली एश्टिमेट आकडों के हिसाब से बड़े मिया छोटे मिया फिल्म अपने पहले दिन ओल इंडिया नेट कलेक्शन सबी भासाओं से 21 करोड़ 50 लाख रुपे की रेंज में कर रही है जिसमें इस फिल्म का इंडिया ग्रोस कलेक्शन 25 करोड़ 50 लाख र रुपे की कमई कर रही है इसी के साथ दोस्तो बड़े मिया छोटे मिया का जो फश्ट डे वर्ड़ वाइड बोक्स ओफिस कलेक्शन होता है वो हो रहा है 32 करोड़ रुपे जिया दोस्तो फिल्म पहले दिन दुनिया भर में 32 करोड़ की सांदार कमई कर रही है तो दोस्तो फिल्म को रिव्यूज बे अच्छे मिले और फिल्म की ओपनिंग भी काफी बढ़िया है तो इतना तो कन्फोर्म हो जाता है कि ये फिल्म आने वाले विकेंड में बॉक्स ओफिस पर तबाही कमाई करने वाली है हालागे दोस्तों मेदान और बड़े मिया च्छोटे मिया के कलिक्सन को अगर देखे जाए तो अक्छे कुमार और ताइगर सुरोप की फिल्म बड़े मिया च्छोटे मिया मेदान को काफी पीछे छोड़ चुकी है बागे दोस्तों अगर आपने अजे दोगन की मेदान और अक्षे कुमार टाइगर सुरूप की बड़े मिया छोटे मिया दोनों ही फिल्में देखी तो इसमें से आपको बेश्ट फिल्म कौन से लगी कमेंट बोक्स में कमेंट करके जरूर बताए और डेली इन दोनों फिल्मों के बॉक्स ओफिस कलेक्शन वीडियोज देखने के लिए आपके अपने इस चेनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले मैं मिलता हूँ आपसे एकले वीडियो में जब तक के लिए खयाल रखे अपना और अपने माता-पिता का जेहिंद वंदे मातरम